पाकिस्तान ट्रिकेट टीम कडी सुरक्षा के बीच बुद्वार को भारत पहुची यहां उसे विशकॉप में हिस्सा लेना है पाकिस्तान टीम ने 2016 के बाद पहली बार भारत की यात्रा की है जब पाकिस्तानी खिलाडी हैदरबाद हवाई एड़े पर पहुचे तो सिकर्टी गार्ट की ओर से रोके गए उटसाहिद फैंस की भीड ने टीम के कप्तान बाबर आजम और अन्य खिलाडियों का शान्तदार वेलकम किया दूसरी ओर हर किलाडियों गले में शौल जैसा कुछ पहनागर परंपरागत तरीके से सुआगत किया गया रोचक बात ही है कि बाबर आजम को पहनाए गया शौल का रंग भगवा था पाकिस्तान करकिक बोड की ओषज़े श्यर वीडियों में वह गले में भगवा रंग का शौल पहने दिख भी रहे हैं सोचल मीडिया पर लोग इस पर कॉमेंट भी कर रहे हैं बता दे कि भारत और पाकिस्तान में लंबे समय से कई भी बात चल रहे हैं उसमें कश्मीर और आतंगवाती करती विदियां सबसे बड़ा मुद्दा है यही वज़ा है कि भारत में पाकिस्तान के साथ किसी पर तदा की बाइलेक्टरल सीरीज खेलना बंद कर दिया है पाकिस्तान का भारत में भव्वे स्वागत हुआ और खिलाडियों ने अपने आधिकारिक सोशल मीडिया अकाउंट पर इस पर खुशी वेक थी टीम के कप्तान बाबाराजम स्टार के इनबास चाहीन शाफरी भी और विकेट कीपर बल्लेबास मुहमद रिजवान उन खिलाडियों में शामल थे जिन्होंने सोशल मीडिया पर भाजी अदिकारियों के साथ साथ भीड को भी धन्यवाद दिया लिजवान ने प्रिटर पर लिखा अधभुट स्वागत सब कुछ बहुत सहस्ता अगले एक देड़ महिनों का इंतिजार कर रहा हूँ बाबर और शाहीन ने इंस्टाग्राम स्टोरी पोस्ट की पाकिस्तान के कफ्तान ने लिखा कि वे भारत में प्यार और समर्दन से अभी भूथ हैं जबकि बाए हाथ के तेज़ की इन्बास शाहीन ने इसे भव्वदे स्वागत बताया वो लेक ये हैं कि विश्काप में 10 अलग अलग स्टानों पर 46 जिनों में 48 मैच होंगे जिसका समापन 19 स्वेंबर को फाइनल में होगा पाकिस्तान के पास दो बैस्ट मैच लिदा रिता हैं एक 29 सितंबर को न्यूजिलेंड के खिलाफ और दूसरा 3 अक्टूबर को ऑस्ट्रेलिया के खिला जाएगा ये दोनों हैदरबाद में आयोजित किया जाएगा कट ये दोनों मैच हैदरबाद में आयोजित किये जाएंगे इस दुरान फैंस को एंट्री नहीं मिलेगी फिलाल इस वीडियो में इतना ही केल और स्पोर्ट्स की तमाम खबरों से अपडेटिट रहने के लिए जोड़े रही है NBT स्पोर्ट्स के साथ